हेलो स्टूडेंट्स, मैं MANISH CHAWRA एक बार फिर आपके सामने रिवीजन वीडियोस लेके आपके सामने उपस्थित हुआ हूं बेटा। अपना रिवीजन के अंदर फर्स्ट टॉपिक चल रहा था, फर्स्ट चैप्टर चल रहा था ELECTROSTATICS। आज डिस्कस करेंगे अपन Coulomb's law. Coulomb's law, Coulomb का नियम बेटा। अगर बात करें Coulomb's law, कूलाम का नियम, तो ये जो लॉ है बेटा, कूलाम का जो नियम है, ये केवल और केवल स्थिर व बिंदुवत आवेशों के लिए लगता है बेटा। सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है वो ये कि ये जो Coulomb's law है वो ओनली और ओनली पॉइंट चार्ज और रेस्ट चार्ज के लिए, बिंदु आवेश और स्थिर आवेशों के मध्य लगता है। सपोज ये कोई Q1 चार्ज है, ये Q2 चार्ज है, सेपरेशन डिस्टेंस R है, सेपरेशन डिस्टेंस R है, तो according to Coulomb's law, Coulomb के नियम के अकॉर्डिंग इन दोनों के बीच में इंटरेक्शन जो होगा, उसका जो अट्रैक्शन या रिपल्सिव जो फोर्स होगा, इन दोनों चार्ज के मैग्नीट्यूड, चार्ज के मैग्नीट्यूड के गुणनफल के समानुपाती बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो कूलाम के नियम के अनुसार दो स्थिर व बिंदुवत आवेशों के मध्य लगने वाला कूलाम बल उन दोनों आवेशों के गुणनफल के समानुपाती और बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। ये कूलम्स स्टेटमेंट है। अब प्रोपोर्शनल सिंबल हटाएंगे बेटा, जब प्रोपोर्शनल सिंबल हटेगा तो आएगा K Q one Q two upon R square. चूंकि ये वेक्टर क्वांटिटी है, फोर्स वेक्टर क्वांटिटी है, ये स्केलर फॉर्म लिखा, आप चाहो तो इसका वेक्टर फॉर्म भी लिख सकते हो। F vector is equal to K Q one Q two upon R square R cap. R cap unit vector है, एकांक सदिश है जो बल की दिशा को रिप्रेजेंट करेगा। आप चाहते हो तो इस एकांक सदिश को, यूनिट वेक्टर को आर वेक्टर अपॉन आर से भी रिप्रेजेंट कर सकते हो। तो आपके पास जो फॉर्मूला आएगा वो ये आएगा, F vector is equal to K Q one Q two R vector upon its magnitude, then R square और आर, आर क्यूब हो जाएगा। ये मैथमेटिकल फॉर्म हो गया electric force between two charge particles के बिटवीन। अब यहाँ प्रोपोर्शनल सिंबल जो आया है के, उसके बारे में अगर देखें, प्रोपोर्शनल सिंबल के, के, के समानुपाती नियतांक बोल दो या फिर कूलाम बल नियतांक, कूलाम बल नियतांक, कूलम कांस्टेंट भी बोल सकते हो बेटा।
इस के की जो वैल्यू होती होती है one upon four pi epsilon naught, one upon four pi epsilon naught, और इस के का एग्जैक्ट वैल्यू होती है nine into ten the power nine newton metre square upon coulomb square. तो के की जो वैल्यू होती है वो होती है one upon four pi epsilon naught is equal to nine ten the power nine newton metre square upon coulomb square. यहाँ पर जो ये एप्सिलॉन नॉट है बेटा, एप्सिलॉन नॉट, इस एप्सिलॉन नॉट के बारे में जनरल इंफॉर्मेशन लें। एप्सिलॉन नॉट इसकी वैल्यू होती है <clears throat> eight point eight five into ten the power minus twelve coulomb square upon newton metre square, coulomb square upon newton metre square. अब यहाँ इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट कुछ जनरल बातें जो डिस्कस कर लें, एग्जाम्स में पूछे जाते हैं छोटे मोटे एग्जाम्स के अंदर। जैसे फर्स्ट ऑफ ऑल कहते हैं कि ये एप्सिलॉन नॉट है, ये है क्या? ये है बेटा permittivity of free space, permittivity of free space, या इसको बोल सकते हो निर्वात की वैद्युतशीलता, निर्वात की वैद्युतशीलता, परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस, निर्वात की वैद्युतशीलता। अब नो डाउट ये जब निर्वात की है, इट मीन्स मीडियम के अंदर इसकी वैल्यू जो आएगी वो डिफरेंट आएगी। तो पहली बात बता दूं कि ये जो है मीडियम पे डिपेंड करती है, मीडियम पे डिपेंड करती है। तो यहाँ पर जब <clears throat> वैद्युतशीलता का मान माध्यम पे निर्भर करता है, तो जैसे ही आप क्या करते हो, यहाँ पर मीडियम निर्वाती जब कोई मीडियम लोगे तो उस केस के अंदर ELECTRIC FORCE की वैल्यू कुछ डिफरेंट आएगी, वो अपन आगे डिस्कस करेंगे। अभी बात करते हैं इससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस बनते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी डायमेंशन टू मीटर स्क्वायर है, देन एल टू। सिंपलाइज करोगे तो सिंपलाइज करने पे आपके पास वैल्यू आएगी एम की पावर माइनस वन, एल की पावर टू और वन थ्री ऊपर जाएगा तो एल की पावर माइनस थ्री, टी की पावर टू है, ये भी टी ऊपर जाएगा तो टी की टू प्लस टू फोर और ये ए टू, ये, ये इसकी डायमेंशन बनेगी। डायमेंशन ऑफ के, तो डायमेंशन ऑफ के की जो वैल्यू आएगी वो इसकी इनवर्स आएगी, तो नो डाउट आप डायरेक्ट ले सकते हो M one L three T minus four A minus two, ये। तो यहाँ सिंपल से आपने देखा Coulomb's law, Coulomb's law जो है दो स्थिर और बिंदुवत आवेशों के लिए लागू होता है। दो स्थिर और बिंदुवत आवेशों के मध्य लगने वाला कूलाम बल जो होता है दोनों आवेशों के गुणनफल के समानुपाती और बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। पर्पस सिंबल हटाओगे कांस्टेंट आएगा के, के होता है कूलम कांस्टेंट या कूलाम बल नियतांक या स्थिर वैद्युत बल नियतांक भी कह सकते हो आप इसको।
के की वैल्यू होती है one upon four pi epsilon naught, जिसको सिंपलाइज करते हैं तो वैल्यू आती है nine into ten power nine newton metre square upon coulomb square. जहां पर ये जो एप्सिलॉन है, एप्सिलॉन नॉट, ये है निर्वात की वैद्युतशीलता, निर्वात की वैद्युतशीलता जिसकी वैल्यू आती है निर्वात में eight point eight five ten the power minus twelve coulomb square upon newton metre square. Board exam में या फिर किसी भी सिंपल छोटे मोटे कॉम्पिटिशन एग्जाम के अंदर एप्सिलॉन की जो है वो डायमेंशन पूछी जाती है, तो वो डायमेंशन आप डायरेक्ट याद रखें या फिर इस मेथड से, इस यूनिट से इसकी डायमेंशन आपको निकालनी आनी चाहिए। तो उसकी डायमेंशन आएगी M minus one L minus three T की पावर फोर ए की पावर टू। और यही अगर dimension of K Coulomb constant की कह दे तो जस्ट इसकी इनवर्स पावर्स जो होंगे उनके साइन चेंज होंगे, M one L three T minus four A minus two, ये कंडीशन आएगी। अब यहाँ पर फोर्स की नेचर देखें कि अट्रैक्शन फोर्स होगा या रिपल्सन फोर्स होगा, वो डिपेंड करेगा प्रोडक्शन ऑफ चार्ज पर, वो डिपेंड करता है। तो यहाँ पर मैं कंडीशन बता दूं आपको, if Q one multiply Q two is greater than zero, Q one multiply Q two is greater than zero, then it means इसकी वैल्यू पॉजिटिव है, पॉजिटिव इट मीन्स आपके पास जो फोर्स आएगा एफ, वो आएगा पॉजिटिव, इट मीन्स प्रतिकर्षण, रिपल्सन। और यही अगर आपके पास Q1 multiply Q2 is less than zero है, less than zero it means negative, तो इस कंडीशन में फोर्स जो आएगा वो नेगेटिव आएगा, नेगेटिव फोर्स आकर्षण को रिवर्स। तो अपन नेक्स्ट टॉपिक ले रहे हैं Coulomb force in medium, effect of medium, माध्यम का प्रभाव, माध्यम का प्रभाव। तो अभी अपन ने देखा कि अगर कोई चार्ज पार्टिकल है, suppose Q1 and Q2 separation distance अगर R है, तो उस केस में उस पर जो फोर्स अप्लाई होता है F नॉट या F वैक्यूम लिखें तो वो आता है K। K की वैल्यू पुट कर लेता हूं मैं आपके सामने, one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. यदि आप क्या करते हैं इस, इस पूरे सिस्टम को मीडियम में शिफ्ट कर लें, जस्ट लाइक ये Q1 ये Q2 सेपरेशन डिस्टेंस R, आपने क्या किया एक मीडियम के अंदर ले गए, मीडियम वाटर हो सकता है, ऑयल हो सकता है, यानी अदर कोई भी लिक्विड में मीडियम ले सकते हो। अब इस मीडियम की जो परमिटिविटी है, वैद्युतशीलता, वो लेट कर ली मैंने एप्सिलॉन, एप्सिलॉन। तो इस केस में जो फोर्स की वैल्यू आएगी एफ मीडियम, वो बनेगा आपके पास one upon four pi epsilon Q one Q two upon R square. ये सिचुएशन आपके पास में आएगी। अब आप चाहें तो इस एप्सिलॉन की वैल्यू लिख सकते हैं या फिर आप इन दोनों इक्वेशन को डिवाइड कर लें। वन बाई टू करोगे तो आपके पास आएगा F naught upon F medium is equal to, अब समझदार हो, सिंपलाइज है, कैंसिल आउट करोगे कैंसिल हो जाएगा, one upon four pi, one upon four pi cancel हो जाएगा। तो यहाँ रहेगा आपके पास में वन अपॉन एप्सिलॉन नॉट और यहाँ रहेगा वन अपॉन एप्सिलॉन। सिंपलाइज करोगे तो ये वैल्यू आएगी आपके पास एप्सिलॉन अपॉन एप्सिलॉन नॉट. तो यहाँ एक चीज, नई चीज इंट्रोड्यूस होगी आपके साथ में, क्या? Epsilon permittivity of medium, permittivity of vacuum, इन दोनों का जो रेशियो होता है उसे कहते हैं रिलेटिव परमिटिविटी या सापेक्ष परावैद्युतांक, जिसको कहते हैं एप्सिलॉन आर। अब आपको चाहिए था क्या? एफ मीडियम, तो एफ मीडियम की जो वैल्यू आएगी, एफ मीडियम, इसको इधर शिफ्ट कर लो, इसको इधर शिफ्ट कर लें, तो उस केस में आपके पास आएगा F naught upon epsilon R. या सिंपल सी बात और क्लियर कर लूं मैं आपको, epsilon R is always greater than one, is always greater than one, always greater than one. अब जब ये कंडीशन है epsilon R is always greater than one, it means F medium is less than F vacuum, F naught. तो जब भी आप क्या करते हो, किसी चार्ज सिस्टम को अगर मीडियम के अंदर लेके जाते हो तो उस केस के अंदर electric field, sorry electric force की वैल्यू जो होती है वो डिक्रीज होती है। अब वो कितनी होगी, टाइम कितने टाइम्स डिक्रीज होगी वो डिपेंड करेगा एप्सिलॉन आर की वैल्यू, मीडियम की परमिटिविटी पर डिपेंड करेगा। ये कंडीशन आपके पास आ गई। अब यहाँ पर एक नया वर्ड इंट्रोड्यूस हुआ है epsilon R, permittivity of free space या फिर माध्यम का परावैद्युतांक। ये परावैद्युतांक जो है epsilon R, epsilon upon epsilon naught, unitless dimensionless. Epsilon की बात करें तो epsilon naught into epsilon R, इस फॉर्म में भी इसको लिख सकते हो। ये permittivity of medium is equal to permittivity of relative permittivity. अब हाँ, अभी अपन ने देखा कि जब भी चार्ज सिस्टम को मीडियम के अंदर लेके जाते हैं उस केस के अंदर ELECTRIC FORCE की वैल्यू जो होती है वो डिक्रीज होती है, घटती है। मीडियम के अंदर ELECTRIC FORCE की वैल्यू डिक्रीज होती है। और उसकी अपन ने वैल्यू भी देखी कि F medium is always equals to F naught upon epsilon R, और epsilon R is greater than one, epsilon R is greater than one. F naught की अगर वैल्यू पुट कर ली जाए तो आप इसी फॉर्मूले को कुछ इस प्रकार से भी रिप्रेजेंट कर सकते हो। एफ की वैल्यू के, के की value one upon four pi epsilon naught epsilon R Q one Q two upon R square. इसको अगर आप के की फॉर्म में लिखते हो, के की फॉर्म में लिखते हो तो आपके पास ये फॉर्म भी आएगा K Q one Q two upon epsilon R R square. एक सिंपल सा फॉर्म इसका चेंज करना चाहूंगा मैं, F medium is equals to K Q one Q two upon R root epsilon R का होल स्क्वायर। यहां मैं बच्चा बताना चाह रहा हूं आपको कि जब आप किसी सिस्टम को कंप्लीटली MEDIUM में लेके जाते हो तो उस सिचुएशन के अंदर अपन कहते हैं कि फोर्स की वैल्यू जो होती है वो वैक्यूम के कंपैरिजन में लेस हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है। ठीक है, इसको एक्सप्लेन करने का एक दूसरा तरीका भी है। अपन ये लेट कर सकते हैं, मान सकते हैं कि जब भी अपन क्या करते हैं सिस्टम को MEDIUM में शिफ्ट करते हैं तो उस केस में effective distance between two charge particle, आवेशों के बीच की जो प्रभावी दूरी जो होती है वो चेंज हो जाती है, प्रभावी दूरी का मान बढ़ जाता है। और प्रभावी दूरी कितने टाइम्स हो जाती है, रूट एप्सिलॉन आर टाइम्स हो जाती है। यहां पर अपन लिखते हैं ना कि सेपरेशन डिस्टेंस का स्क्वायरिंग के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, तो ये जो डिस्टेंस है बेटा इसको मैं बोलूंगा effective distance between two charge particle, कि दोनों आवेशों के बीच की जो प्रभावी दूरी होती है वो रूट एप्सिलॉन आर गुना हो जाती है। अब इसका यूज जो है अपन और डिफरेंट डिफरेंट जगह कर सकते हैं कि कुछ केसेस बताता हूं मैं आपको, समझना, जनरल फॉर्मूला बना रहा हूं एक। जैसे सपोज स्पेशल कंडीशन है, जैसे सपोज आपने क्या किया, एक क्यू वन चार्ज लिया, ये क्यू टू चार्ज लिया, separation distance no doubt R है, और इसी के अंदर आपने क्या कर लिया, पार्शियली MEDIUM फील कर दिया, पार्शियली MEDIUM फील कर लिया, ये सपोज ये पार्शियली MEDIUM फील कर लिया ये, और इसकी permittivity epsilon, relative permittivity epsilon R, thickness जो है इसकी जस्ट लाइक टी, इसकी थिकनेस जो है वो टी लेट कर ली। अब इस सिचुएशन के अंदर अगर आपको ELECTRIC FORCE की वैल्यू फाइंड करनी हो तो उस सिचुएशन में अपन को क्या करना होगा, फॉर्मूला कॉन्सेप्ट सब वही है, कॉन्सेप्ट सीखना बेटा। क्या होगा, के, के में कोई चेंज नहीं, चार्जेस में कोई चेंज नहीं, चेंज जो आएगा वो किसमें आएगा, इफेक्टिव डिस्टेंस, इफेक्टिव डिस्टेंस। तो मैंने अभी बताया आपको कि जब आप क्या करते हो, दो चार्ज पार्टिकल बीच में कंप्लीट MEDIUM भरते हो तो इफेक्टिव डिस्टेंस जो होती है वो रूट एप्सिलॉन आर टाइम्स हो जाती है, रूट एप्सिलॉन आर टाइम्स हो जाती है। बट यहां देखें तो यहां कंप्लीट MEDIUM नहीं है, वैक्यूम भी है MEDIUM भी है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, जहां पर MEDIUM है उस MEDIUM की जो रियल डिस्टेंस है उस रियल डिस्टेंस की जगह उसकी इफेक्टिव डिस्टेंस लिखनी पड़ेगी बेटा, रियल डिस्टेंस की जगह इफेक्टिव डिस्टेंस लिखनी होगी। तो यहां पर मैं पहले बात करूंगा वैक्यूम, तो वैक्यूम बेटा कहां तक है, R minus T, R minus T, ये कंप्लीट आर थी उसमें से टी को मैंने क्या कर लिया, लेस कर दिया। अब ये जो मैंने डिस्टेंस लेस की MEDIUM वाली, इसकी जगह पर इसकी इफेक्टिव डिस्टेंस अपन पुट करेंगे। अब इफेक्टिव डिस्टेंस क्या, टी रूट एप्सिलॉन आर, का होल स्क्वायर। तो बेटा ध्यान से देखना क्या किया अपन ने, कुछ नहीं, जो उसकी MEDIUM वाली डिस्टेंस थी, ठीक है, उस MEDIUM वाली डिस्टेंस को यहाँ से, अ, एलिमिनेट किया, इसको हटाया और उसकी जगह पर उसी की इफेक्टिव डिस्टेंस को अपन ने पुट कर लिया। अगर आप इस फॉर्मूले को चेक करना चाहते हैं तो दो सिचुएशन ले सकते हो। एक तो क्या, इस MEDIUM को आप कंप्लीट पूरा भर लो, जैसे T is equal to R कर लो। अगर T is equal to R करते हो तो यहाँ पर भी आर पुट करोगे, यहाँ पर भी आर पुट करोगे, आर माइनस आर जीरो हो जाएगा और ये आर रूट एप्सिलॉन आर का होल स्क्वायर इस फॉर्मूले के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। और अगर MEDIUM जीरो हो, टी की वैल्यू जीरो हो, तो टी जीरो टी जीरो, तो नो डाउट आपके पास फॉर्मूला आएगा K Q one Q two upon R square, ये सिचुएशन आएगी। अब ये मैंने एक सिंगल सा MEDIUM लिया है, अगर सिंगल MEDIUM ना ले, अगर दूसरा कोई MEDIUM डाल दें, दो MEDIUM डाल दें, तीन MEDIUM डाल दें, जैसे सपोज ये क्यू वन है, ये क्यू टू है, ये आपने क्या किया, दो MEDIUM ले लिए, फर्स्ट MEDIUM ये एप्सिलॉन आर वन, ये second MEDIUM epsilon R two, और टोटल डिस्टेंस जो है वो आर, इसकी थिकनेस टी वन, इसकी थिकनेस टी टू। अब इस सिचुएशन के लिए फॉर्मूला रट्टा नहीं मारना बेटा, कॉन्सेप्ट पे चलना है। कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट क्या कहता है, ELECTRIC FORCE between two charge particle is equal to K Q one Q two upon separation distance. Separation distance कैसे लिखोगे, इफेक्टिव लिखोगे। अब इफेक्टिव में क्या आएगा, पहले वैक्यूम देखो है कि हाँ सर है, कहाँ पर है, कितना है, कि आर में से सर ये T one plus T two को रिमूव कर लो, तो T one plus T two add करके मैंने इस डिस्टेंस को क्या कर लिया, रिमूव कर लिया, और इसी की जगह पर इनकी इफेक्टिव डिस्टेंस पुट कर लूंगा, T epsilon R one plus T two epsilon R two और ये इसका होल स्क्वायर जी। तो इस टाइप से आप बेटा वन MEDIUM, टू, थ्री, फोर जितने भी MEDIUM हो उन सभी MEDIUM को यहाँ रखकर भी आप इस, अ, टू चार्ज पार्टिकल के बिटवीन ELECTRIC FORCE फाइंड कर सकते हैं। तो कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा। सबसे मजेदार कॉन्सेप्ट MEDIUM का इफेक्ट बेटा, MEDIUM का इफेक्ट बेटा ये सब जानता है, ये भी जानता है, पर इस इफेक्ट को बेटा इस फॉर्म में यूज करना बहुत ही काम की चीज है। एक बार सीख जाओगे, फॉर्मूले याद करने की जरूरत नहीं रहेगी बेटा, डायरेक्ट आप फॉर्मूले बना सकते हो, डिजाइन कर सकते हो।